तो है एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया से होंगे। अपने फार्म पे हूँ और आ, आज के इस वीडियो में हम लोग शीतल के बारे में बात करेंगे जो कि बिया गई है। आप लोगों ने लाइव वीडियो में बहुत सारे लोगों ने देखा भी होगा और बहुत सारा आ, लोग नहीं देख पाए होंगे क्योंकि वो बहुत बड़ा वीडियो बन गया था। मैं पहले ही बोला था कि ये वीडियो बड़ा हो जाएगा। शीतल को यार मजा आ गया इस बार, आ, दिल खुश हो गया ऐसा बोल सकते हैं। transition कितना इंपॉर्टेंट है आ, इस बार पहले तो पता था, लेकिन इस बार तो एकदम क्लियर समझ में आ गया कि बिना transition का, transitionfeed का, ऐसा कह सकते हैं कि transitionfeed का या का उसको आप आगे नहीं ले सकते, बढ़िया दूध नहीं ले सकते, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में, आज के इस वीडियो में हम लोग शीतल को दिखाते हैं और क्या-क्या है पूरा इस गाय के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। उससे पहले कहूंगा अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको इस तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। फार्म का अपडेट दे दूं तो ये बछड़ी हर 21 दिन पे, जैसा कि पिछले 21 दिन पहले भी हीट में आई थी और आज भी ये हीट में आई हुई है। तो हमारा प्लान हो रहा है सीमेन लगाने का, कंफर्म बता देंगे हम लोग कि इंसेमिनेशन किए या नहीं। आ, सोच रहा हूँ यार लगा दूं, आ, बहुत दिन भी हो गए, लगभग 3-4 महीना इसको बच्चा देकर हो गए हैं। और बाकी इस बछड़ी की बात करें तो टोटल लगभग 11 से 12 केजी दूध आ, अभी रेडी हो गया, जो कि मैं नहीं था और नहीं होने की वजह से थोड़ा मुश्किल आया मेरे सामने। और इसका कारण ये हुआ था कि इसको थन में पूरा मस्टाइटिस हो गया था और काफ़ी बिजोड़ वाला मस्टाइटिस था, जिस जो कि हम लोग हाई एंटीबायोटिक यूज़ करके काफ़ी हद तक सही किया। अब सिर्फ आ, हम लोग इसके अंदर एक मलहम लगा रहे हैं। कौन सा मलहम है वो आप लोग शायद जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो मैं वीडियो में बता दूंगा। और इस तरफ की बात करें तो कोई भी कोई दिक्कत नहीं, सभी बिल्कुल कन्फर्म। ये प्रेग्नेंट तो आपको श्योर लग ही रहा होगा देखने के बाद ही। प्लान ये चल रहा है ना कि ये दोनों गायों को बेच दिया जाए, जर्सी को भी और इसमें। बहरहाल देखते हैं, बिक जाए तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा क्योंकि दोनों दूध में है, कोई किसान ले लेगा जिसके घर पे घर के हिसाब से गाय भी है, थोड़ा सा छोटा वोटा मोटा कद में, तो लोग ऐसा गाय पसंद करते हैं। और इस तरह बछड़ियों की बात करें तो कोई भी हीट में वगैरह नहीं आई है, जो कि दो बछड़ी इसमें श्योर नहीं है कंफर्म प्रेग्नेंट का। जैसे ये तीसरा नंबर ब्लैक कलर का और एक और उस तरफ से दूसरा नंबर जो समस्तीपुर गाय की थी बछड़ी, वो ये दोनों प्रेग्नेंट नहीं है कंफर्म। तो ये दोनों को नेक्स्ट दिसंबर तक के इंसेमिनेशन किया जाएगा ताकि हम लोगों को ठंडी के टाइम में मिल जाए और ठंडी का टाइम ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये, ये गाय जो हमारी शीतल है, ये अब बात करते हैं जो कि लगभग हम लोग 3-4 साल पहले लिए थे। फर्स्ट जब हम लोग डेयरी फार्मिंग घर से स्टार्ट की थी उस टाइम हमने इसको मात्र उनचास हज़ार के करीब में ख़रीदा था, जो बछड़ा बच्चा के साथ आया। पहला बच्चा इसका ये है, जो बछड़ी भी आई थी मेरे फार्म पे, और दूसरा बछड़ा, दूसरा बछड़ी ये है जो चालीस एक सौ सोलह की है। तीसरे बार इसको हम लोग transitionfeed देकर यूज़ किया। transition बहुत सारे लोग बोलते हैं कि होता क्या है, तो उनको थोड़ा सा शॉर्ट में बता दूं कि आप एक ऐसा कह सकते हैं कि जब गाय दूध पे रहती है तो उसका पूरा बॉडी से जो भी कैल्शियम वगैरह निकलते रहता है तो उसको मेंटेन करने के लिए हम लोग दो महीना ड्राई करते हैं गाय को। तो ड्राई पीरियड में वो ऐसी transitionfeed के अंदर ऐसा चीज़ प्री मिक्स्ड मेडिसिन यूज़ किया जाता है तो तो वो गाय फिर से दूध पे आने के लिए अच्छे से रेडी हो जाए, बच्चे का ग्रोथ हो जाए, जेर की बात करें तो जेर अच्छे से गिरा दे, मिल्किंग में अच्छे टाइम पे आ जाए। इसके अंदर transition जब हम लोग स्टार्ट किए तो ना तो ऑर्डर में कोई लालापन आया, ना ऑर्डर में स्वेलिंग आई और ना किसी तरह का ऑर्डर में पानी आया। अभी ऑर्डर में आप पानी देख पा रहे होंगे, थोड़ा सा ये नीचे साइड में यहाँ पे आपको दिख रहा है किलर, ये नीचे का आ, हल्का पानी दिख रहा है, ये होगा। हमने बात किया पंजाब के फार्मर से कि हमने बहुत अच्छा इसको साइलेज वगैरह पे दिया, साइलेज भी खिलाया और सूखा दिया और transition दिया, फिर भी ये ऑर्डर में पानी बच्चा देने के दूध निकालने के बाद क्यों ऐसा? तो हमारे लोकल एरिया में बोलते हैं कि हम आ, हमारे यहाँ जैसा बोला जाता है कि भाई आप अगर गाय बच्चा दी तो उसको पूरा का पूरा पानी नहीं दीजिए, सुसुम पानी दीजिए यानी गर्म पानी दीजिए और आ, कम कम पानी दीजिए। लेकिन जब हमने पंजाब के दो तीन फार्मर से बात की तो उन्होंने क्लियर भाषा में कह दिया कि पानी तो यार जितना पिला सकते हैं पिलाइए, कोई दिक्कत नहीं है। होता क्या है, हर्ड होता है उनके अंदर, जैसे हमारे यहाँ गाय खुली है उनके यहाँ भी गाय खुली होती है पंजाब के अंदर। तो गाय जब अगर रात को बारह बजे बच्चा देगी तो कोई भाई फार्मर या उस उनके यहाँ का वर्कर जो काम कर रहा है वो नहीं देखने आएगा कि भाई बच्चा दे रही है या क्या हो रहा है। बच्चा दे दी और उसके बाद अगर उसको उस गाय को प्यास लगेगा तो जाहिर सी बात है कि वो प्यास, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं भूटान का साइंटिस्टिक वाला दिमाग है ये। तो ये मच्छर भगाने वाला जो हम लोग अगरबत्ती यूज़ करते हैं पंखे के पास, वो अभी ये दिन में ही यूज़ कर रहा है। भूटान को मच्छर ज़्यादा काट रहा होगा। ये है इनका साइंटिस्टिक वाला दिमाग, यही होते रहता है दिन भर, कभी कुछ कर देंगे, कभी साइलेज पूरे दिन में चला देंगे पूरा खोल के, कभी कुछ होते रहता है। तो इनका कम दिमाग की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत नहीं, उतना तो मैनेज करना पड़ेगा। अब हम बात बात यही चल रही थी हमारी गाय के बारे में। मुरादाबाद में एक ऐसा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट खुला है जहाँ पे आप तीन महीने की ट्रेनिंग लेके आप एक अच्छा अनुभवी फार्मर बन सकते हैं। गाय पालना चाहते हो या सर्टिफिकेट के लिए, सर्टिफिकेट से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। जैसे कि आप अगर गवर्नमेंट से कोई भी जॉब निकलता है वेटनरी में नीचे दर्जे का, तो आपको वहाँ पे नौकरी मिल सकती है। तीन महीने की ट्रेनिंग में आपको प्रैक्टिकल, थ्योरी सभी चीज़ बताया जाता है। मुरादाबाद में ये रेलवे स्टेशन से लगभग तीन किलोमीटर दूरी पे ये स्थित है। आपको गवर्नमेंट से टाई अप है और गवर्नमेंट से एक सर्टिफिकेट दी जाती है। तीन महीना जैसे ही आपका कंप्लीट हो जाएगा, इसका कुछ चार्ज होगा, रहना खाना आपको दिया जाएगा काफ़ी बढ़िया फैसिलिटीज़ के साथ। किसी तरह का कोई दिक्कत आता है तो आप बेझिझक मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर या फिर मेरा नंबर है तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। अभी तक वहाँ पे हमारे बिहार, झारखंड, यूपी जो भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, हमारे व्यूअर्स, हमारे चैनल को देखकर लगभग सौ दो सौ बच्चे ट्रेनिंग ले चुके हैं और बहुत सारे लोगों का कमेंट रहता है, पर्सनली मुझे पूछते हैं कि आज़ाद भाई कैसा रहेगा आपका पर्सनली, तो मैं बताना चाहूँगा वहाँ पे किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे लोगों ने सीखा है और अच्छा सीख रहे हैं वहाँ से। तो आप भी अगर ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप बेझिझक ले सकते हैं। आप वीडियो में नंबर दे दे रहा हूँ ताकि आप उनसे संपर्क करके पूरी जानकारी ले सकते हैं कि क्या चार्ज होगा। कि इस गाय को जब हमने बात की तो उन्होंने कहा कि भाई पानी पिला सकते हैं, क्योंकि जैसा कि फार्मर वहाँ का पंजाब का गाय बच्चा दे रही है, उनका हर्ड में खुली है, कभी भी वो कितना भी पानी पी लेगी, है ना। तो पानी पीने से कोई समस्या नहीं है। इस बात को समझना है हम लोगों को कि पानी पीने से गाय को कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे फिर बोलते हैं कि गाय बच्चा दे दी तो उसको धुलना नहीं चाहिए या पानी से भिगाना नहीं चाहिए, सिर्फ पोंछ दें, तो ये भी कोई समस्या नहीं है। हम लोगों ने कल से ही धुलना स्टार्ट कर दिया। मैं बहुत ज़्यादा गंदी हो गई थी, पूरा कचरा दिख रहा था, मैंने धो दिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे अडर की क्वालिटी देखें और दूध की बात करें तो आज मॉर्निंग का आठ के जी दो सौ दूध है मात्र। आज चौबीस अड़तालीस घंटा भी अभी नहीं हुआ है क्लियर से, कल कल एक दिन छोड़ के पिछले पिछले ग्यारह बजे बच्चा दी है, है ना। तो इसका अडर क्वालिटी आपको खुद समझ में आ रहा है। अडर का जो इसका लटकपन है, अडर कोई खास बढ़िया नहीं है, तो ये कोई समस्या नहीं है। इसके बच्चों में ज़्यादा बढ़िया हम लोग जब ब्रीड पे काम करेंगे, अडर अच्छा वाला बुल लगा देंगे तो वो समस्या का हल हो जाएगा। और transitionfeed खिलाने से हम लोगों को ये बेनिफिट मिला इस बार कि बयाने से पहले अडर में कोई स्वेलिंग नहीं आई, अडर में किसी तरह का और लालापन नहीं आया, मस्टाइटिस वगैरह नहीं हुआ। बच्चा जेर मात्र पाँच घंटे के अंदर अंदर जेर गिरा दी, ग्यारह बजे बच्चा दी थी और लगभग तीन बजे के करीब में ये जेर गिराई थी, तो जेर भी पूरा क्लियर हो गया। और खाने में अगर बात करें तो खाने में बहुत ही बढ़िया है। देखिए अभी भी वो खाने के लिए वहाँ पे खा ही रही है, ये देख सकते हैं। जो पहले दिन से ऐसा कोई नहीं है, जैसे ही ये बच्चा दी इसको हम लोगों ने बच्चा देने के बाद तुरंत थोड़ा सा बांस का पत्ता वगैरह खिलाए थे, बांस का पत्ता खिला दिए और इसको यूट्रोटॉन टॉनिक, अब बच्चा ब्याने से एक घंटा पहले जैसे हम लोग को एहसास हो गया था कि बच्चा ब्याने वाली है तो इसको कैल्शियम एक जेल आता है, वो जेल पिलाए, बच्चा देने के बाद एक जेल पिलाए, उसके बाद बांस का पत्ता दिए और उसके बाद ये दो तीन घंटा बैठी रही। वो नहीं, उसके बाद हम लोगों ने साइलेज और जो transition का दाना वो लगभग पाँच के जी साइलेज, एक के जी तूड़ी और गेहूं का तूड़ी और उसमें एक, एक के जी transition दाना मिक्स करके दे दिया और खाने लग गई। उसी टाइम ब्याने के बाद की बात बता रहा हूँ मैं, खाने लग गई और खाने के बाद वो पेट जब भर जाता है तो जेर गिराने में आसानी होती है, ऐसा हमारी सोच है, ऐसा फार्मर का भी कहना है। तो जेर गिरा दी, जेर गिरना, हाँ थोड़ा सा दूध, इसी का दूध के दूध दूध निकाल कर बच्चे को कुछ पिलाए थे, जेर गिराने की पहले की बात है, और दो के जी के करीब में इस गाय को भी हम लोगों ने पिला दिया था। तो इसके वजह से भी थोड़ा सा जेर गिराने में आसानी करता है। तो ये जो स्वेलिंग है, अब हम बात करते हैं जो दूध, दूध पे भी बढ़िया आ रही है, बढ़ भी रहा है, आठ के जी दो सौ दूध कर देना चौबीस अड़तालीस घंटे में, ये भी अच्छा चीज़ है, अच्छा अलामत बता रहा हूँ मैं। आ, सब कुछ बढ़िया है। आ, थोड़ा सा जो पानी का स्वेलिंग जो देख पा रहे हैं, ये जो स्वेलिंग क्यों आता है, आ, हम लोग फीड चेंज करते हैं। जैसे कि बहुत सारे लोग बोलते होंगे कि भैया transitionfeed जो होता है ये हम लोग बयाने से पहले करते हैं, बयाने के बाद कितना दिन यूज़ करना है। एक्चुअली मैं बता दूं, transitionfeed के अंदर ना नमक होता है ना उसमें कैल्शियम होता है, उसके अंदर कैल्शियम नहीं डाला जाता और ब्याने के बाद कैल्शियम की ज़रूरत पड़ती है। तो हम लोगों को कैल्शियम वाला फीड तो देना ही पड़ेगा या फिर कैल्शियम एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। तो करना क्या है, जैसे अगर ये गाय बच्चा दे दी तो transition को धीरे धीरे कम करना है और मिल्किंग वाले को धीरे धीरे लेना है। यानी एग्जाम्पल अगर आप दिन का चार के जी transition यूज कर रहे थे ब्याने से पहले, तो उसमें एक केजी मिल्क वाला ऐड कर देना है पर डे का पहला दिन, दूसरा दिन दो केजी ऐड कर देना है, तीसरा तीसरा दिन तीन केजी ऐड करना है और उसको धीरे धीरे एक एक केजी करके कम कर देना है। तो ये दस दिन के अंदर अंदर आप transition को हटा देना है और मिल्किंग वाले पे ले लेना है, कोई दिक्कत नहीं होगा। बहुत सारे लोग हमारे यहाँ कहते हैं कि भाई बच्चा दे दी है तो इसको आ, सिर्फ चोकर देना है, आ, आ, दाना नहीं देना है, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो हम लोग transition से इस बार बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया रिजल्ट लिए है। मुझे जो हम लोग फीड जिस कंपनी का खिला रहे हैं ये खगड़िया में है, कोसी पशु आहार नाम से जाना जाता है। हम लोग लगभग दो महीने से खिला रहे हैं, हम लोगों को इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला, बहुत ही बढ़िया। transition का तो एकदम मतलब आ, मजा आ गया, दिल खुश हो गया। आगे मैं इसका मिल्क रिकॉर्ड करके भी बताऊंगा या फिर आ, इसका कितना दूध पे आई। अभी तो लगभग 20 से 25 दिन तक के दूध बढ़ेगा इसका, तो धीरे धीरे ही दाना बढ़ाना है। जैसे कि आप 20 दिन 25 दिन दाने पे दाना आपको मिल्किंग वाला जो है धीरे धीरे करके ले जाना है कैपेसिटी के अनुसार। एक बैग दाना ज़्यादा नहीं दे देना है ताकि उसका पेट खराब हो जाए, पचे नहीं। जैसे कि इसका वजह ये है कि जैसे हम लोग जब प्रेग्नेंट होती है transition हम लोग यूज़ करते हैं तो दिन का मात्र चार के जी यूज़ करते हैं फीड। तो तुरंत ब्याने के बाद अगर दिन का दस के जी फीड यूज़ करने लगेंगे तो पेट खराब होगा और वो बहुत सारी समस्या आएगा। तो आपको चार के जी वाला जो फीड हम लोग यूज़ कर रहे थे transition वाला, तो एक एक के जी यानी एक दिन पाँच के जी होगा, फिर दो दिन बाद छः के जी, सात के जी, मतलब बीस दिन तक के आप इसको पूरे मिल्किंग के लिए पूरा मिल्क पे फीड ले, मिल्किंग जितना कैपेसिटी है मिल्क के अनुसार फीड देना स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये है फंडा, बहुत बढ़िया लगा, बहुत thank you जिसने हमारा transition बनाया था उनको भी बहुत बहुत शुक्रिया। हम, हम लोगों को काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है इससे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। हम लोगों को काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला, आपको कैसा लगा ये वीडियो में ज़रूर बताएं। एक चीज़ और बताना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से, इसको हम लोगों ने चालीस एक सौ बीस का सीमेन लगाया था और बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि भैया चालीस एक सौ बीस लगाए और दोनों के दोनों बछड़ा भी आई। ये जैसे कि ये यहाँ देखे जेर नहीं गिराई थी तो ये गंदा गिरा रही है, ये बीस दिन पच्चीस दिन चलेगा ऐसा। तो चालीस एक सौ बीस का दोनों को लगाया था और दोनों बछड़ा आया। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि यार आपका बैड लक है या ऐसा कुछ है, तो मैं बताना चाहूंगा एक को कोई कोई ऐसा बुल होता है, जैसे इंसान की बात करें तो किसी किसी का ह्यूमन में आ, किसी के यहाँ बेटा ज़्यादा आता है, बेटी पैदा कम होती है, आ, किसी के यहाँ बेटी ज़्यादा होती है, बेटा कम होता है। ये ह्यूमन के शक्ति पावर पे होता है। और, और तो उसी तरह बुल के कैपेसिटी पे है। कोई कोई बुल बछड़ा ज़्यादा पैदा करता है। तो हमने जब रिकॉर्ड चालीस एक सौ बीस का पता की तो लोगों ने ये कहा कि भाई इसका ज़्यादा बछड़ा आता है। तो ये दिक्कत था। आ, कोई बात नहीं बछड़ा आया आ, हम लोग सेक्स सीमेन यूज़ करने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट टाइम ताकि हम लोग बछड़ी ले सकें। और अभी भी मेरे पास बहुत सारी बछड़ी थी इसलिए हम लोगों को ज़्यादा टेंशन नहीं था। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो बढ़िया लगा हो तो लाइक शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.